देखो सबसे पहली बाद हमारी कमजोरी क्या है हम परेशान हो जाते हैं संसार में देखो तो परेशान परमात के तरफ देखो तो हम परेशान हो यह मारा अधर सुभाव बन गया परेशान हो ना थोड़ा सा धायरिवान बनो गंभीर बनो कोई सभारी से भारी विपत्ति में परेशानी स्वड़ी कार करके भी पत्ति थोड़ी निकला रहता है सुल जो ठीक है भी बत्ति आई समस्य आई इसका समाधान होगा ऐसा थोड़ी कि हम नश्ट कर देगी अगर अभी हमारी बड़ी हानी हो जाती है हम कल इससे बड़ा प्राप्त कर सकते हैं हमको एक दम गलकु जैना है इतने कंशुर नहीं बन जाना अब गए तो क्या होगा अब वह गई तो क्या पद गया और प्रेयास यह पद गया था इससे बड़ा प्राप्त करूंगा वाह इस्हें उत्षे बड़ा बाहन बनुगा ठीक है एक बार गेर कैया गल्की हो गये डंड बिल्कुल मदब एकदम फ्रस दिमाग रखना चाहिए और अपने लोग क्या है जरासी बात में एकदम पचड़ा कर लेते हैं एकदम कमजोर हो जाते हैं ये बिल्कुल ठीक नहीं है हम जीवन भर की आत्रा की बात कहे रहे हैं भारी से भारी कर्ष्ट में भी मुस्कुराना त भगवान की क्रपा का दर्शम हुआ है तो में उनका दुलार दिखाई दिया है अगर ऐसे बाग जाते फिर परमार्त में तोड़ी चलना होता है आज जो आप सुन करके लाग लेने की चेश्टा कर रहे हो ना ये प्रवचन नहीं है ये जीवन है अगर ये जीए ना होते न तो तो ये इसका प्रवाव ने पढ़ता ते बाड़ी का प्रवाव ने पढ़ता है तो हम इसलिए कहते हैं जैसे आप लोग इदम परेशान हो जाते हैं तो गुर्वा क्या हम से ज़्यदा परेशानी होगी दोनों किड्नी खड़ाब दवाई लाने के लिए पैसे हैंगे पानी रखा है अम उठके पी नहीं सकते हैं धिशन को सरीर में घर धिशन बुखार क्योंकि निफेल जरा में बुखार